नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में कई बड़े फैसले लिए गए। सहकारी बैंकों को लेकर भी इस बैठक में बड़ा फैसला हुआ है। सूचना एवं प्रसारण मंत्री Prakash Javdekar ने ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इन फैसलों की जानकारी दी। नए फैसले के तहत अब सहकारी बैंक आरबीआई की निगरानी में आ गए। इससे ग्राहकों का पैसा सुरक्षित रहेगा।
सहकारी बैंक, चाहे वो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक हो या मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक हो, अपने देश में चौदह सौ बयासी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है और अट्ठावन है मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। आज इनके बारे में एक अध्यादेश पारित किया है, अब वो राष्ट्रपति के पास जाएगा कि ये सारी बैंक पंद्रह सौ चालीस है, ये तुरंत प्रभाव से आरबीआई के सुपरविजन पावर में आ जाएंगे। आरबीआई की जो सुपरवाइजिंग की तरीका है शेड्यूल बैंक के लिए भी, वही इन कोऑपरेटिव बैंकों पर लागू होगा। इससे क्या फायदा होगा? मूल फायदा होगा कि डिपॉजिटर को एक यकीन मिलेगा कि हमारा पैसा सुरक्षित रहेगा। और आठ करोड़ साठ लाख खाता धारक है इन पंद्रह सौ चालीस बैंकों में। चार करोड़ चौरासी लाख करोड़ रुपए की बचत है, थोड़ी नहीं है। इस सब की अच्छी रक्षा होगी, ये इस निर्णय का सबसे महत्वपूर्ण बात है।
गौरतलब है कि अभी देश भर के एक हजार पाँच सौ चालीस सहकारी बैंकों में आठ दशमलव छह शून्य करोड़ लोगों के करीब पाँच लाख करोड़ रुपए जमा है।